हेलो स्टूडेंट, मैं हूं राजेश बडारिया और computer4quant चैनल के अंदर आपका स्वागत है। तो आज का जो टॉपिक है हमारा टोपोलॉजी है। टोपोलॉजी के अंदर क्या होता है, हम देखते हैं कि डिवाइसेस को अगर हमें किसी नेटवर्क के अंदर लगाना है तो उनका अरेंजमेंट किस तरीके से करेंगे। तो उसके अंदर कुछ तीन चार पांच तरह की टोपोलॉजी है। तो मैंने इंपॉर्टेंट टोपोलॉजी ली है, मेश, स्टार हब, बस या रिंग टोपोलॉजी। तो हम वन बाय वन वीडियो के अंदर इन सबको पढ़ेंगे। मेन चीज़ है कि हम लेफ्ट साइड के अंदर जो फीचर्स दिए हुए हैं, जो पॉइंट्स दिए हुए हैं, उनको हर एक टोपोलॉजी के अंदर डिस्कस करेंगे, क्योंकि एग्जाम के अंदर इन पॉइंट से क्वेश्चन आता ही आता है। तो ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये ध्यान रखनी है। फिर इसके अंदर डेटा कैसे फिल करना है ये मैं आपको बता देता हूँ, ओके। और इसका एग्जाम के अंदर क्वेश्चन कैसा आएगा वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो जो फर्स्ट टोपोलॉजी मैं ले रहा हूँ, कौन सी ले रहा हूँ, मेश टोपोलॉजी। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर एग्जाम के अंदर क्वेश्चन लगभग लगभग आपको मिल जाएगा अगर टोपोलॉजी से रिलेटेड आया तो। तो देखिए, मान लिया मेश टोप, सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं मेश टोपोलॉजी, ओके। तो फर्स्ट पॉइंट क्या है, नंबर ऑफ केबल्स कितनी ज़रूरत पड़ेगी अगर हम मेश टोपोलॉजी का यूज़ करते हैं तो हमें इस फॉर्मूले का यूज़ करा n into n minus one by two. तो यहाँ देखिए, अगर मान लिया कि चार नोड दिए हुए हैं, ये चार डिवाइसेस है, और इन चार डिवाइसेस को मैं मेश टोपोलॉजी के अकॉर्डिंग किसी नेटवर्क के अंदर कनेक्ट करना चाहता हूँ तो मुझे कितनी केबल की आवश्यकता पड़ेगी। तो मेश टोपोलॉजी के अंदर क्या होता है कि जितने भी पॉसिबल कनेक्शन होते हैं वो हम सारे ट्राई करते हैं। तो यहाँ देखिए, इसको इस, इस नोड को इस नोड से कनेक्ट करना है, ये मान लिया A B C D, A को बी से कनेक्ट करना है तो मैं ऐसे कर सकता हूँ, बी को सी से, डी को सी से और डी को ए से। और फिर एवरी पॉसिबल करना है तो ए को सी से डायरेक्ट कर सकता हूँ और डी को बी से डायरेक्ट कर सकता हूँ। तो फर्स्ट क्या हमें पूछा है, नंबर ऑफ केबल्स की कितनी आवश्यकता पड़ेगी। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, कितने की आवश्यकता पड़ी, छः की। नोड कितने थे, जब नोड चार दिए हुए हैं तो कितनी केबल की आवश्यकता पड़ी, छः। इसको हम डायरेक्ट फॉर्मूले से भी कर सकते हैं। कैसे, यहाँ वैल्यू रख लीजिए n into n minus one by two, तो क्या हो जाएगा चार इंटू तीन बटा दो, एक या दो, तो आंसर क्या हो गया छः। तो एग्जाम के अंदर आपको ड्रॉ करके देखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट फॉर्मूला के अंदर रखिए, आंसर आ जाएगा। मान लिया नोड दे रखे एन इक्वल टू फाइव, तो आप ड्रॉ करके चेक करेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ओके, सारे पॉसिबल कनेक्शन हो गए नौ और ये दस। तो एक तो आप ड्रॉ करके चेक करिए, दूसरा आप फॉर्मूले के अंदर पुट करिए, एन की वैल्यू क्या दे रखी है यहाँ पे, नोड कितने पाँच, एक दो तीन चार पाँच, और नोड का मतलब यहाँ क्या है, डिवाइसेज जो उस नेटवर्क के अंदर कनेक्ट होंगे। तो क्या हो जाएगा पाँच इंटू चार बटा दो, यहाँ पुट किया है ना, ये क्या हो जाएगा दस। तो देखिए डायरेक्ट आंसर निकल के आ गया। तो फर्स्ट जो पॉइंट है उसका डायरेक्ट आंसर निकल निकाल सकते हैं आप ऐसे, एग्जाम के अंदर ऐसा सीधा सीधा क्वेश्चन आता है, ओके।
मेश टोपोलॉजी के अंदर पूछेंगे कि कितने पोर्ट की आवश्यकता है हर एक डिवाइस के ऊपर। इसका मतलब क्या है, ये जो पोर्ट दिया हुआ है, ये जो डिवाइस है, इसको दूसरी डिवाइस से कनेक्ट करने के लिए कितनी केबल की आवश्यकता है। पोर्ट, भाई केबल जो कनेक्ट होगी किसी डिवाइस से तो पोर्ट से ही होगी ना, तो कितने पोर्ट की आवश्यकता है। तो यहाँ देखिए जब नोड चार थे तो कितने पोर्ट की आवश्यकता है सिर्फ इस अकेले पोर्ट को, तीन। इसको भी देखिए तीन, इसको भी देखिए तीन तीन। यहाँ ये ले लीजिए, इसको कितने पोर्ट की आवश्यकता है, एक दो तीन चार। इस नोड को कितने की आवश्यकता है, एक दो तीन चार। इसको कितने की आवश्यकता है, एक दो तीन चार। ओके, तो देखिए जब भी नोड पाँच है तो एन माइनस वन पोर्ट की आवश्यकता है। तो सेकेंड वाला पॉइंट क्या होगा, आप डायरेक्ट रख सकते हैं फॉर्मूले के अंदर एन माइनस वन, ईच डिवाइसेस के ऊपर एन माइनस वन पोर्ट की आवश्यकता है। अगर नोड पाँच दे रखा है तो पाँच माइनस एक चार पोर्ट की आवश्यकता है। नोड अगर चार दे रखा है तो चार माइनस एक तीन पोर्ट की आवश्यकता है। समझ में आ रहा है आपको? ऑल डिवाइसेस के ऊपर कितने पोर्ट की आवश्यकता है, तो यहाँ देखिए हर एक पोर्ट के ऊपर, हर डिवाइस के ऊपर कितने पोर्ट की आवश्यकता हो, मैंने क्या बताया अभी यहाँ पे तीन। ओके, ये इसका यहाँ बता रहा हूँ तीन है ना। तो नोड कितने हैं, एक दो तीन चार, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, तीन इंटू चार क्या हो गया ट्वेल्व। या फॉर्मूला याद रखिए N into N minus one, सीधा सीधा। ओके, अगर हर एक डिवाइस के ऊपर पूछा जाए तो आपको फॉर्मूला अप्लाई करना है एन माइनस वन, और सभी डिवाइसेस के ऊपर अप्लाई करना है तो क्या करोगे आप, नोड को क्या करोगे, इंटू कर दोगे, बस सीधी सी बात है। भाई मुझे इसके ऊपर तीन की आवश्यकता है तो सभी के ऊपर कितने की आवश्यकता पड़ेगी, तो सभी को मैं क्या करूंगा, या तो ऐड कर दो तीन प्लस तीन प्लस तीन प्लस, यहाँ पे चार प्लस चार प्लस चार प्लस चार प्लस चार, या क्या करोगे एक दो तीन चार पाँच, पाँच इंटू चार बीस, डायरेक्ट क्या हो जाएगा बीस नोड की आपको बीस जो है पोर्ट की आवश्यकता है। ओके, चलिए रिलायबिलिटी देखिए। रिलायबिलिटी का क्या मतलब है, सेंडर ने अगर रिसीवर को एक मैसेज भेजा, मान लिया ए ने बी को मैसेज भेजा, तो बी के पास मैसेज भेजने की क्या प्रोबेबिलिटी रहेगी, कितना चांस है कि वो भेज सकता है। तो डायरेक्ट भेज सकता है ए बी के पास। मान लिया ये करप्ट हो गया तो ए ऐसे करके डी से और सी के पास, बी के पास भेज सकता है। मान लिया यहाँ से कोई डिस्कनेक्ट हो गया तो ए सी से होते हुए बी को भेज सकता है। मान ओके, तो इसके पास बी के पास ए के द्वारा मैसेज भेजने के चांसेस कितने, बहुत ज़्यादा है। तो इसकी रिलायबिलिटी क्या है, हाई। बी के पास मैसेज गेट करने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा हो गई ना। मान लिया अगर ये सिर्फ एक कनेक्शन होता ए से बी और यहाँ करप्ट हो जाए तो इसके पास क्या हो जाती, रिलायबिलिटी बहुत जीरो के बराबर हो जाती। क्योंकि अगर इस चैनल, ये जो केबल है किसी कारण अगर करप्ट हो गई तो ये मैसेज नहीं जा सकता। जबकि मेश टोपोलॉजी के अंदर ए से बी के पास मैसेज भेजने के बहुत सारे रास्ता, एक रास्ता ये, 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 बहुत सारे रास्ते हैं। तो मैसेज भेजने की रिलायबिलिटी कितनी हो गई, हाई हो गई। कॉस्ट, ऑब्वियसली बात है, मुझे हर एक कनेक्शन के लिए अलग अलग केबल चाहिएगी, हर डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए ज़्यादा केबल की आवश्यकता पड़ रही है, तो इसकी कॉस्ट क्या होगी, हाई होगी कंपेयर टू अदर।
सिक्योरिटी, यस सिक्योरिटी है। अगर मैं मैसेज भेज रहा हूँ ए से बी के पास, ए से बी के पास मैं मैसेज भेज रहा हूँ, है ना, तो यहाँ देखिए बीच में कोई भी रीड नहीं कर रहा है, ए डायरेक्ट बी को मैसेज भेज सकता है। ओके, वही मान लीजिए यहाँ पे केबल्स नहीं है, यहाँ पे यहाँ पे केबल्स नहीं है, और अब मुझे ए को बी के पास मैसेज भेजना है, तो ए पहले डी को भेजेगा, डी सी को भेजेगा और सी फिर बी को भेजेगा। तो यहाँ पे जो मैसेज की जो सिक्योरिटी है वो क्या होगी, कहीं ना कहीं एक्सप्लॉइट होगी, क्योंकि डी भी रीड कर सकता है और सी भी रीड कर सकता है। तो मेश टोपोलॉजी के अंदर ऐसा कुछ नहीं है, इसकी जो सिक्योरिटी होगी वो क्या रहेगी, हाई रहेगी, क्योंकि ये डायरेक्ट ए से बी को मैसेज भेज सकता है, है ना। कोलिजन होने के चांसेस जीरो रहेंगे, लगभग जीरो रहेंगे। ए को बी के पास मैसेज भेजना है तो ये डायरेक्ट भेज सकता है, क्योंकि यहाँ पे चैनल बहुत सारे हैं। और अगर बी को ए के पास मैसेज भेजना है तो वो भी भेज सकता है, ऐसे भेज सकता है, ऐसे भेज सकता है, कैसे भी भेज सकता है। तो अगर एक ही चैनल दिया होता है यहाँ पे, तो अगर ए को बी के पास मैसेज भेजना है और बी को ए के पास भेजना है तो यहाँ पे कोलिजन होने के चांसेस रहते हैं। पर यहाँ पे रास्ते बहुत सारे हैं, ए को बी यहाँ से भेज लेगा, बी को ए के पास भेजना है तो यहाँ से भेज देगा, कोलिजन होने के चांस नहीं रहेंगे, है ना। यहाँ देखिए कम्युनिकेशन किस तरीका है, पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन है। एक डिवाइस को अगर दूसरी डिवाइस से मुझे कनेक्ट करना है तो यहाँ पे कम्युनिकेशन जो हो रहा है वो कैसा हो रहा है, डायरेक्ट कम्युनिकेशन हो रहा है, पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन हो रहा है। जबकि आप बस टोपोलॉजी के अंदर देखोगे तो यहाँ पे जैसे सर्वर है और यहाँ पे बहुत सारी डिवाइसेस कनेक्टेड है, तो यहाँ पे क्या हो गया, मल्टी पॉइंट कम्युनिकेशन, क्योंकि ये केबल है ना, यहाँ से देखिए बहुत सारी डिवाइसेस कनेक्ट हो रही है, सर्वर से डायरेक्ट कनेक्शन नहीं हो रहा है। जबकि यहाँ पे क्या हो रहा है, मेन जो पार्टी है वहाँ से डायरेक्ट कनेक्शन ले सकते हो आप। ओके, तो ये जो कनेक्शन है मेश टोपोलॉजी के अंदर वो कौन सा है, पॉइंट टू पॉइंट। तो ये जो सारे पॉइंट डिस्कस किए हैं मेश टोपोलॉजी के अंदर मैंने, ये वाले पॉइंट्स ये आपको रटने नहीं है, ये आराम से याद रख सकते हैं। ओके, तो उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल computer4quant को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.